Hello friends, welcome to Baal study. आपके अपने यूट्यूब चैनल Baal study पे आपका स्वागत है। और आज मैं आपको कक्षा नौवीं class 9 chemistry का chapter 2 laghu uttariya prashna बतलाऊंगा, जिस चैप्टर का नाम है पदार्थ का वर्गीकरण। तो लघु उत्तरीय प्रश्न में प्रथम प्रश्न है, निम्नलिखित पदार्थों को तत्व, यौगिक और मिश्रण में वर्गीकृत करें। क्या करना है? वर्गीकृत करना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो वर्गीकृत में पहला है जस्ता। तो जस्ता क्या है? जस्ता तो एक तत्व है, जिसमें लिख दीजिए जस्ता तत्व है। और बी में है समुद्र का जल। तो समुद्र का जल एक मिश्रण है, क्योंकि पानी, नमक के विटामिन और बहुत चीज़ इसमें पाए जाते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट, सी में क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, तो ये भी एक यौगिक है, ठीक ना। और डी है मिट्टी, तो मिट्टी है मिश्रण। क्या मिट्टी क्या है? तो मिट्टी मिश्रण है। और ई है साबुन, तो साबुन क्या है? तो साबुन यौगिक है। और कोयला, कोयला क्या है? तो कोयला एक तत्व है। कागज, कागज एक और अल्कोहल, तो अल्कोहल क्या है?
मिश्रण है।
यह एक यौगिक है। और आई ग्रेफाइट, ग्रेफाइटिक तत्व है, ठीक ना। इसीलिए कि हमारा प्रथम प्रश्न खत्म हुआ और हम लोग अब सेकेंड नंबर क्वेश्चन मतलब द्वितीय नंबर क्वेश्चन पे जाएंगे। और दूसरा नंबर क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में भौतिक और रासायनिक परिवर्तनों की पहचान करें। तो ए नंबर है एक बच्चे का विकास, तो इसका उत्तर क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन। क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन। और बी है दूध का दही बनना, तो इसका भी उत्तर क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन। और सी है मोम का पिघलना, इसका उत्तर क्या होगा? भौतिक परिवर्तन। और डी नंबर है लकड़ी का जलना, इसका उत्तर क्या होगा? रासायनिक परिवर्तन। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन है तत्व और यौगिक में तो कोई दो अंतर बताएं, तो इसका उत्तर लिखिए। सबसे पहले इसके लिए आपको, जैसे मैंने यहाँ पे देखिए एक बॉक्स की तरह बनाया है, आपको वैसे ही अपनी कॉपी पे एक तरह बॉक्स की बनाना है। यह बॉक्स बनाने से आपको एक नंबर जरूर मिलेगा। इस बॉक्स का सिर्फ एक नंबर मिलता है और जो आप लिखेंगे उसका तो नंबर आपको एग्जाम में मिलेगा ही मिलेगा। तो तत्व में लिखे हैं, तत्व एक ही प्रकार के परमाणुओं का बना होता है, यौगिक विभिन्न प्रकार के परमाणुओं का बना होता है। और second number question, second number point है, तत्व सिर्फ एक ही पदार्थ का बना होता है और यौगिक दो या दो से अधिक विभिन्न पदार्थों से बना होता है। दोस्तों मैंने यहाँ पे दो पॉइंट लिखा है, कोई भी आप ले सकते हैं, ठीक ना। तत्व कोई दो अंतर बताएं, आपके कोई और भैया होंगे, टीचर होंगे, कोई अंकल होंगे, वो कोई और भी पॉइंट बतला सकते हैं। इसीलिए आप ये मत सोचिए कि क्वेश्चन गलत है, ठीक ना, या उनका गलत है या मेरा गलत है, दोनों का सही है।
और फोर्थ नंबर क्वेश्चन है हम लोगों का, मिश्रण के किन्हीं दो गुण, गुणों को लिखिए। इसका उत्तर लिखिए फर्स्ट में, मिश्रण समांग यह विषमांग हो सकता है। समा सेकेंड नंबर पॉइंट है, मिश्रण का संगठन निश्चित होता है, ठीक ना। और फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है हम लोग का, विलय और विलायक में क्या अंतर है, स्पष्ट करिए। इसका उत्तर लिखिए, विलय और विलायक में निम्नलिखित अंतर है। जो इसमें उत्तर लिखिए, जो पदार्थ द्रव में घुलकर विलयन बनता है उसे विलय कहते हैं, जबकि जिस द्रव में किसी पदार्थ को घुलाया जाता है उस द्रव को विलायक कहते हैं। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट है दोस्तों, देखिए इसमें घुलने घुलाए वाली बात है, तो मैं आपको समझाता हूँ। देखिए एक गिलास पानी है, पानी में आप जब चीनी डालिएगा ना तो चीनी घुल जाएगा, तो चीनी क्या हो गया, एक विलय हो गया, ठीक ना। और पानी क्या होगा, क्या हुआ, पानी विलायक हो गया, और दोनों से मिलने से जो बना वो क्या हो गया, वो हो गया विलयन। सिक्स नंबर क्वेश्चन है, आप कैसे समझते हैं कि ऑक्सीजन एक तत्व है? इसका उत्तर लिखिए, वास्तव में ऑक्सीजन एक तत्व है जिसके निम्नलिखित कारण है। फर्स्ट कारण दे दीजिए, अब तक ऑक्सीजन में किसी भी अन्य तत्व की उपस्थिति नहीं पाई गई है। और सेकंड में दीजिए, जब शुद्ध ऑक्सीजन की अभिक्रिया शुद्ध हाइड्रोजन के साथ कराई जाती है तो सिर्फ जल बनता है। और थर्ड नंबर पॉइंट दीजिए, ऑक्सीजन सिर्फ एक परमाणु का बना होता है। और फोर्थ नंबर पॉइंट दीजिए, ऑक्सीजन को किसी भी भौतिक रासायनिक विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है और इन्हीं कारणों से ऑक्सीजन को तत्व माना जाता है। और सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है, किन्हीं चार उपयोगी मिश्रणों का उल्लेख करें, क्यों उल्लेख करें दोस्तों, क्यों उल्लेख करें, ठीक ना। इसका उत्तर लिखिए, उपयोग में आने वाले चार मिश्रण निम्नलिखित है। निम्नलिखित का मतलब होता है नीचे दिया गया है, क्या होता है, नीचे दिया गया है। तो फर्स्ट नंबर है दूध, जिसको हम अपनी दिनचर्या में शामिल करते हैं। आप लोग जरूर दूध पिए पीजिए, क्योंकि दूध से हमें शक्ति मिलती है। जब भी आपका किसी से लड़ाई होगा, एक फैट मारिए वो हवा में उड़ जाएगा, ठीक ना। तो दूध का मिश्रण है तो कैसे है, यह शुद्ध पदार्थ नहीं है, क्योंकि यह जल, यह जल, वसा, प्रोटीन आदि का मिश्रण है। सेकेंड में लिखिए स्याही, स्याही मतलब इंक, जिस कलम से आप लिखते हैं ना दोस्तों, उस कलम में भी इंक डाला गया है, ठीक ना। लेकिन पहले के ज़माने में लोग स्याही से ही लिखते थे, लेकिन अब थोड़ी मात्रा में इंक आती थी, पहले ज़्यादा मात्रा में इंक आती थी। तो इसका उत्तर लिखिए, यह जल तथा एक या अधिक रंगों का मिश्रण है। और थर्ड नंबर है वायु मतलब एयर, तो यह नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड आदि का मिश्रण है।
फोर्थ नंबर है मिश्र धातुएं। यह किस चीज़ का मिश्रण है? देखते हैं। यह किसी धातु का या अन्य धातु या धातु या अधातु के साथ बना समांग मिश्रण है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइए दोस्तों, जैसे पीतल, पीतल में धातु भी होते हैं, अन्य धातु भी आ जाते हैं या अधातु भी आते हैं, सब मिल के एक पीतल बना होता है, इसी को हम लोग मिश्र धातु कहते हैं, ठीक ना। एट नंबर है जलीय विलयन और अजलीय विलयन से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर लिखिए। जलीय विलयन में किसी पदार्थ को जल में घुलाकर जो विलयन बनता है उसे जलीय विलयन कहते हैं, जैसे नमक, अमोनियम क्लोराइड आदि। और अजलीय विलयन में लिखिए वैसे पदार्थ जो जल में अतिरिक्त अन्य द्रवों में घुलकर विलयन बनाते हैं, इन द्रवों में बने विलयन अजलीय विलयन कहलाते हैं, जैसे अल्कोहल, एसीटोन आदि। और नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है वास्तविक विलयन की किन्हीं दो विशेषताओं को लिखे, उल्लेख करें, ठीक है ना। तो वास्तविक विलयन की दो विशेषताएं निम्नलिखित है। फर्स्ट में दीजिए वास्तविक विलयन पूर्णतः समांग होता है। सेकेंड में दे दीजिए इसके कणों का आकार ten to the power minus eight होता है, सेंटी माइनस एट सेंटीमीटर के क्रम या आकार में होता है, क्रम में देख लीजिए सही रहेगा। और टेन नंबर क्वेश्चन है, नंबर क्वेश्चन का यह क्वेश्चन है असंतृप्त विलयन से क्या समझते हैं? इसका उत्तर लिखिए। किसी निश्चित ताप पर बना वह विलयन जिसमें विलय की और अधिक मात्रा उस ताप पर घुलाई जा सकती है असंतृप्त विलयन कहलाता है। संतृप्त विलयन और संतृप्त विलयन में क्या अंतर है, स्पष्ट करिए। इसका उत्तर लिखिए आप। किसी निश्चित ताप पर बना वह विलयन जिसमें विलय की और अधिक मात्रा उस ताप पर घुलाई जा सकती है असंतृप्त विलयन कहलाता है। चलिए मैं आपको अपने अंदाज में एक बार आपको यह समझाता हूँ असंतृप्त विलयन को। देखिए असंतृप्त विलयन वह हुआ जैसे आप खाना खाने बैठे, कोई है जो बहुत ज़्यादा खाना खाता है, वो उसको दो रोटी की भूख लगी थी, वो देखा दूसरे घर में गए, फ्री का खाना मिल रहा है, ठूस लो भाई ठूस लो, तो ठूस लिया, तो वह क्या हो गया, असंतृप्त विलयन, ठीक ना। यह असंतुष्ट होता है। यह विलयन को दूसरा नाम है हम लोग बोल सकते हैं असंतुष्ट, लेकिन यह बुक में, आपके बुक में, मतलब आपके बुक में नहीं दिया गया है, लेकिन हम लोग आमतौर पर भाषा पे असंतुष्ट विलयन इसको समझ सकते हैं, ठीक ना। और संतृप्त विलयन लिखे, जबकि किसी निश्चित ताप पर बना वह विलयन बना वह विलयन जिसमें विलय की अधिकतम मात्रा घुली हो, संतृप्त विलयन कहलाता है। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन दीजिए, अति संतृप्त विलयन क्या है? इसका उत्तर लिखिए। वह संतृप्त विलयन जिसमें विलय की मात्रा उस विलयन को संतृप्त करने के लिए आवश्यक विलय की मात्रा से अधिक घुली हुई हो, अति, अति संतृप्त विलयन कहलाती है।
और थर्टीन नंबर क्वेश्चन लीजिए, किसी पदार्थ की विलेयता की परिभाषा लिखे, विलेयता पर ताप और दाब का क्या प्रभाव पड़ता है? इसका उत्तर लिखिए, एक निश्चित ताप और दाब पर सौ ग्राम विलायक में किसी विलय की घुलने वाली अधिकतम मात्रा जो विलयन को संतृप्त कर दे, उस ताप और दाब पर उस विलय की उस विलायक में विलेयता कहलाती है। ठीक है दोस्तों, और विलेयता पर दाब का, ताप और दाब का निम्नलिखित प्रभाव है। इसका उत्तर लिखिए, किसी द्रव में ठोस पदार्थ की विलेयता पर दाब का प्रभाव बहुत ही कम पड़ता है, किंतु द्रव की गैस की विलेयता पर दाब का बहुत अधिक प्रभाव पड़ता है। जबकि ताप बढ़ाने पर किसी विलायक में ठोस पदार्थ की विलेयता विलेयता बढ़ जाती है। ठीक ना, ये क्वेश्चन समाप्त हो गया। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, दो अलग अलग परखनलियों में से एक एक में नमक का जल में असंतृप्त विलयन और दूसरे में संतृप्त विलयन रखा गया है, उनकी पहचान आप कैसे करेंगे? इसका उत्तर लिखिए, यह जांच करने के लिए विलयन संतृप्त है या असंतृप्त, उस विलयन में थोड़ा विलयन डालकर कांच की छड़ से उसकी अच्छी तरह उसको अच्छी तरह मिलाएंगे। यदि विलय घुल जाता है तो वह विलयन असंतृप्त होगा तथा नहीं घुलता है तो संतृप्त होगा। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, कोलाइडी विलयन से आप क्या समझते हैं? इसका उत्तर लीजिए, लिखिए, वह विलयन जिसमें कणों का आकार वास्तविक विलयन और निलंबन में उपस्थिति कणों का आकार का मध्यवर्ती होता है, कोलाइडी विलयन कहलाता है, जैसे दूध, स्याही, रक्त इत्यादि। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में प्रत्येक का एक उदाहरण दे। पायस, जल, एरोसोल और झाग का। चलिए हम लोग भी देते हैं। तो पायस में लिख दीजिए दूध, दूध किसका उदाहरण है? तो पायस का है। जेल में लिखिए मक्खन, मक्खन किसका उदाहरण है? तो जेल का उदाहरण है। एरोसोल, एरोसोल किसका उदाहरण है? तो कुहासा का है। कुहासा किसका उदाहरण है? एरोसोल का है। झाग, झाग में क्या होगा? साबुन, साबुन किसका उदाहरण है? झाग का। चलिए दोस्तों, तो अब हम लोग का वीडियो खत्म होता है। रुकिए रुकिए रुकिए, चल कहाँ जाने लगे, इतना देर देख ली वीडियो। चलिए, इतना आपको कोई बतलाएगा तो आपको डांट भी सकता है, कोई पैसा भी आपसे ले सकता है। हमें पैसा नहीं चाहिए, हमें आपका प्यार चाहिए। तो प्यार के लिए आप क्या क्या, क्या कर सकते हैं? तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर, और कमेंट में हमें लिख दीजिए कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। ठीक ना, जल्दी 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 चाहिए। हम यही हम हमारा प्यार होगा आपके लिए और आपका प्यार होगा हमारे लिए। तो इस प्यार को कभी टूटने नहीं देना है, हमेशा बरकरार रखना है। तो इसको जल्दी कर दीजिए। नमस्कार, आपका बड़ा भाई या आपका छोटा भाई आपसे विदा लेता है इस वीडियो के लिए। मिलते हैं किसी और वीडियो।